इस वक्त गाजा के लोगों को अब किसी पर यकीन नहीं रहा है। अरब देशों ने गाजा के साथ ऐसी चाल चली है कि पूरी दुनिया हैरान रह गई है। इस वक्त हमास को सबसे बड़ा खत्रा इसराइल के बाद दो देशों से लग रहा है। हैरानी वाली बात तो ये है कि ये दोनों देश उसके सबसे बड़े मदददार माने जाते हैं। हाजा में 13,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। और करेब 3,000 लोग मलबों में दफन है। इसराइल किस तरफ और कितनी तरफ से हमास पर तूट पड़ा है। इसकी रिपोर्ट करने की ताकत भी अब फिलिस्तीन के अख़बारों के पास नहीं पची है। घाजा पट्टी के अंदर 40 से ज्यादा पत्रकार मारे जा चुके हैं। और इसराइल फिलिस्तीन के अख़बारों के पूरे नेटवाक को ही तोड़ दे रहा है। इसलिए अब घाजा पट्टी से वही खवरें सामने आ रही हैं जो इसराइल चाहता है। इतने पुरी हालातों के बावजूद भी 57 इसलामे मुल्क घाजा पट्टी के 20 लाथ लोगों के जान और माल की सुरक्षा के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। फिलहा जो रिपोर्ट आ रही है। उससे ये साफ लग रहा है कि उत्तर घाजा में भारी कोहरा मचाने के बाद अब इसराइल अपना पूरा फोकस दक्षनी घाजा पर कर रहा है। सवाल ये है अगर उत्तर घाजा और रख्षन घाजा दोनों में ही इंसानों के रहने लाएक इस्तितिया नहीं रहेंगे तो आखिर घाजा के ये लाखों लोग कहां जाएंगे। ऐसे खतरनाक हालातों में अगर 57 इसलामिक देश एक साथ खड़े होते तो निश्यत तोर पर इसरेयल पर दबाव बनाना बहुत आसान हो जाता। लेकिन आज इस्तिती बिल्कुल अलग है। एक तरफ सौधी अरब है जो हमास का समर्थन करने वाले लोगों पर हंटर चला रहा है। तो दूसरी तरफ तर्की के राजशबदी अरदुगान है जो दुनिया में जहां कहीं भी जाते हैं घाज़ा पट्टी के लोगों की बात करके भावुख हो जाते हैं। तर्की के राजशबदी अरदुगान ने जर्मनी की राजधानी बर्लिंग का दौरा किया है और जर्मनी के चांसलर उलाव शकॉल्स के साथ उनकी द्वी पक्षिय वार्था होई। लेकिन इस पूरी वार्था के दौरान आर्थिक मुद्दे पूरी तरह से किनारे नजर आए। और दूसरे सभी मुद्दे घाज़ा पट्टी के तनाओं के सामने छोटे पड़ गए। आखिर कैसे तुर्की के राश्यवदी एर्दौान हमास के बख्ष में पूरी इसलामी दुनिया को एक करने के लिए बेचैन हुए जा रहे हैं। ये पूरी हकीकत आपको विस्तार से आगे बताएंगे लेकिन सबसे पहले बात करेंगे सौधी अरब की जहां एक ऐसी घटना होई है जिस पर यगीन करना नामों के नजर आता है। सौधी अरब के अंदर ऐसी एक में और भीग गई घटनाएं हो चुकी हैं जिसमें हमास के समर्थों पर सौधी अरब की सरकार कड़कती विजली की तरह तूट रही है। सौधी के लिए एक फिलिस्तीन काफिया पहने हुए थे। फिलिस्तीनी काफिया एक ऐसा खपड़ा होता है जो गले पर पहना जाता है और इसमें चेक होते हैं। फिलिस्तीन का अंदोलन करने वाले बड़े नेता यासिर अरफात अक्सर फिलिस्तीनी काफिया पहनते थे और ये फिलिस्तीनी काफिया एक तरह से यासिर अरफात की पहचान बन गया था। अब्दुल रह्मान ने एक ऐसा ही फिलिस्तीनी काफिया सौधी अरब के अंदर भी पहना हुआ था और इसलिए सौधी अरब की पुलिस ने उन्हें राशत में लिया और घंटों तक पूछता चाई सौधी अरब की पुलिस ने ब्रिटिश एक्टर अब्दुल रह्मान से ये बूचा कि वो कब से सौधी अरब में है सौधी अरब में वो कहां कहां गए है अब्दुल रह्मान को एक संदिध की नजर से देखा गया अब्दुल रैमान के उंग्लियों के निशान देने के बाद उनको रिहातो कर दिया गया लेकिन उसके बाद वो बहुत ज्यादा भैभीत हो गया उन्होंने मेडलीस्ट के एक न्यूज पेपर से बात करते हुए कहा कि वो फिलिस्टीन के साथ सहनुभूती दिखाना चाहते थे लेकिन उन्हें ये करने नहीं दिया गया इसी तरह सौधी अरब के अंदर गाजा के लिए प्रातना करने वाले एक अलजीरियाई मोलके शक्स और बांगलादेशी मोलके एक ब्रिटिश नागरे को भी गिरफतार किया गया बात एकदम साफ है कि सौधी अरब का सौधी राजवन्ष ये नहीं चाहता कि उसकी धरती पर किसी भी तरह का विरोध प्रदर्शन की संस्कृती का जन्म हो सौधी राजवन्ष को ये बाद बहुत अच्छी तरीके से पता है कि जो लोग आज फिलिस्तीन के समर्थन में सडकों पर उतरेंगे कल उसकी ही सरकार के खिलाफ ये लोग विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं इसलिए सौधी राजवन्ष प्रोटेस्ट के कल्चर को ही पूरी तरह से खत्म करना चाहता है यही उसका एक टारगेट है आम तोर पर ये जानकारी बहुत कम लोगों को है कि सौधी अरब एक ऐसा देश है जिसका पुराना नाम स्टेट आफ एजाज था लेकिन 23 सितंबर 1932 में जब सुल्तान अब्दुल अजीज बिन सौध ने इस स्टेट आफ एजाज पर कबजा किया तो उन्होंने इस इलाखे का नाम बदल कर सौधी अरब रख दिया इसमें सौधी शब्द सुल्तान अब्दुल अजीज बिन सौध का सरनेम है शायद दुनिया के ऐसी पहली घटना होगी जब किसी राजवन्ष ने किसी देश पर अधिकार करने के लिए उस देश का नाम भी अपनी राजवन्ष बिनाम पर कर दिया हो एक तरफ सौधी अरब हमास के समर्थकों पर हंटर चला रहा है उन्हें गिरफटार कर रहा है और उनको ये नसीहत दे रहा है कि इसी गितरह का प्रदर्शन फ्रीकार नहीं किया जाएगा जबकि दूसरी तरफ तर्की के राजशपती अरदुआन पिछले एक महीमे से लगा कार फांसू बाहर है तर्की के राजशपती अरदुआन ने बर्लिन का दोरा किया और इस दोरान उनकी द्वी पक्षिय वारता जर्मनी के चांसलर ओलाफ कोज के साथ होई है अरदुआन आर्थिक मुद्दों पर बाच्छीट करने के लिए बर लेना है थे लेकिन सारा मामला खटाई में पढ़ गया और सबसी ज़ादा मत्वेद घाज़ा के मसले पर होगी जर्मनी को तुर्की के राष्टपती अर्दुआन की वोबास सबसे ज़्यादा नागवार गुजरी जिसमें अर्दुआन ने जर्मनी के इसराइल को किये जा रहे समर्थन को लेकर एक एतिहास एक तंज कसा तुर्किय के राजश्वपती अर्दौान ने कहा कि जर्मनी इस अपराद बोध से ग्रस्ट होकर के इसरेयल का समर्थन करने के लिए मजबूर है कि दूसरे विश्युद में यहूदियों का जोनर संखार हुआ उसमें जर्मनी के ताना शाह हिटलर की एक बहुत बड़ी भूमिगा थी यही बात किस तरह तर्किय के राजश्वपती ने संकेत में गए जरा सुन। एगर बूर्दा इलिम्स कोलूमूस दिलिम्स बाखली कलर सक बनुन तारिह एसाबने वेरेमेएज वेरेमेन ingredients उनसे वेरेमेरेमेरेख एसी लेरेम एरेम्ए एकी táा एिसे में a platformọi ह sua । ुक्ठा भ所以呢 इसरे बिस्राइल बेर कीत का intense overlap भाध मेंसमें मेरेमेगेल changes आप ओरितिम्स स्यरेमें बाल गो एसाफ है कि तूर्का येवे जीत भीव अप्रलक बमार शburg напис known और के राज़्पती ने कहा कि उनके उपर कोई गरजा नहीं है कि वो इसराइल का समर्थन करने को मजबूर हैं। जबकि इसराइल के तानचान ने यहूदियों का नरसंगार। नोट करने वाली बात ये है कि जर्मनी ने अब तक इस्रेल को काफी ज्यादा सपोर्ट दिया है सबसे बड़ी बात ये है कि जैसे ही 7 अक्टूबर को हमास ने इस्रेल के खिलाफ हमला शुरू किया उसके बाद ही जर्मनी के चांसलर ने इस्राइल की राजधानी तेल अवीद का दोरा किया और उन्होंने नेतनियाहू से मुलाकात करके इस्राइल को हर तरह से मदद का आश्वासन दिया इतना इने जर्मनी हथियारों के तौर पर भी इस्रेयल की मदद करता रहा है और यही बात तुर्की के राश्चोबती Erdoğan को बहुत ज्यादा परेशान कर रही है और यही वजह है कि उन्होंने जर्मनी के चंसलर के सामने उनकी मौजूद्गी में घाजा के मुद्दे को बहुत बड़ी पेमानी पर उठाया दूसरे वे शुयुद्द के दोराँ जर्मनी के दानशाः एडॉल फेटलर ने यहूदियों का नरसंधार करने के लिए बाकाईदा संस्थाइं बनाई थी और इन संस्थानों में पूरे योरप के अंदर करीब करीब साच लाथी यहूदियों को मार दिया गया था एडॉल फेटलर एक समाजवादी राश्रवाद की राजनितिक विचारधारा के अनवाई थे और हिटलर ने जो कुछ भी किया उसके बाद जर्मनी के अंदर कभी भी कट्टर राश्रवादी पार्टी उभर ही नहीं सकी लेकिन अब तुर्की के राश्रवती एरदोआन साफ तोर पर ये कहना चाहते हैं कि अगर हमास ने जो किया वो घलत है तो अब घाजा के अंदर जो इसरेल कर रहा है उसकी भी निंदा होनी चाहिए दूसरी तरफ जर्मनी के चांसलर भी इसमुद्दे पर पीछे नहीं हते उन्होंने भी अरदोआन के सामने ही हमास के निंदा की साथ अक्टूबर को हुए आतंगवादी हमले का जिक्र किया और हमास के पूरे खात्मे के इसरेली संकल को सही टहरा यानि अगर देखा जाये तो जर्मनी और तुर्की एक बाच्शीत की मेज पर जरूर थे लेकिन उनके बीच बहुत भारी मत्मेद है कि अगर एक्टी नच्या कि बीचिखी नेगादी थास्ट झाजबर को सही ऑच्टूबर उक्तोर पड़गादी थास्ट बिचे का इसरे हमास का जिक्र की अर्वांद केंड़ बूर बाद्स्टिंट पर चलता जार्सेटीन अग्या है और उनकी सुनने वाला या उनके जखमों पर मरहम लगाने वाला कोई नहीं है तुर्की हो मिस्ट हो इरान हो या जॉर्डन हो वो जुबानी खर्श तो कर सकते हैं लेकिन इस्राइल के खिलाप एक्षन लेने की हिम्मत अब तक किसी ने नहीं जुटाई है रियाद के अंदर सौधी अरब की अगवाई में इसलामिक देश का एक संबिलन हुआ था जिसमें घाजा पट्टी के मुद्दे को प्रमुक्ता से उठाया गया लेकिन इस पूरी बैठक के बाद भी गोशना बत्र जारी नहीं हो पाया यानि ये साबित हो गया कि इसलामी देशों में घाजा पर कोई सहमती नहीं बन पाई है अब ऐसे में इसरेल के पास पूरी ताकत है और उस ताकत का इस्तेमाल हमास के लड़ाकों पर कुरूरता बुर्वक किया जा रहा है